Good morning, good afternoon, good evening. मैं हूं vivek agnihotri और VRA TV पे आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों ने मुझे इतने कम टाइम में जो इतना प्यार और सपोर्ट दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने ये VRA TV इसलिए शुरू किया क्योंकि ना तो न्यूज़पेपर्स में, ना मैगजीन्स में, ना टेलीविज़न चैनल्स में हमारी ज़िंदगी के चारों तरफ वो क्रिटिकल बातें जो हमारी डिसीजन मेकिंग को, हमारी ज़िंदगी के हर पहली पहलू को इन्फ्लुएंस करती हैं, जो हमारा आगे आने वाला भविष्य तय करती हैं, उनके बारे में कहीं कोई नॉलेज मिलती नहीं है। तो मैंने सोचा क्यों नहीं मैं इस तरह के कॉन्सेप्ट्स जो हम और आप रोज की ज़िंदगी में यूज़ करते हैं उनको सिंपल करके एक लंबे रिसर्च को कैसे आसान करके कहानी की तरह आपको बता सकूं, तो शायद ये अपने आप में एक बहुत बड़ी सोशल सर्विस होगी। आप लोगों का जो सपोर्ट है, जो फीडबैक है, that gives me strength and enthusiasm to come to you week after week and bring new knowledge. आज मैं आपसे जिस विषय में बात करने जा रहा हूं वो आप सुबह जब आंख खोलते हैं तब से लेकर जब तक आप सो नहीं जाते हैं तब तक आपकी जिंदगी को हर सेकंड, हर नैनो सेकंड इफेक्ट करती रहती है। और वो चीज क्या है उसको समझाने के लिए आपको मैं एक पिक्चर दिखाता हूं। आप अपने स्क्रीन पे ये पिक्चर देखिए और जरा गौर से देखिए। यस, आप पहचान गए होंगे, ये पिक्चर है किम, किम कार्डेशियन की। और 2014 में जब एक मैगजीन के कवर में ये फोटो छपी थी तो it literally broke the internet. Now breaking the internet का मतलब ये है कि बहुत कम टाइम में मिलियंस एंड मिलियंस लोग जब किसी एक चीज के बारे में बात करने लगते हैं या उसको देखने लगते हैं, when they start giving their eyeballs, eyeball का मतलब when you pay attention to something, then it's called breaking the internet. और वो इस तरह से हुआ कि एक मैगजीन की रिपोर्ट है, because it's a naked ass and because that ass happens to belong to Kim Kardashian, the photo was republished umpteen bazillion times as adults rolled their eyes and the teenagers giggled and masturbated. और ये एक बहुत ही क्रेडिबिलिटी वाली मैगजीन ने लिखा।
तो ये होता यूं है कि जब ये फोटो छपी मैगजीन के कवर पे, तो लोगों ने इसको शेयर करना शुरू किया, ये ट्रेंड होनी चालू हो गई। फिर कई लोग गए, उनने उसके बारे में बात की कि आखिर इसमें ऐसा क्या है, ये तो बहुत ही अश्लील फोटो है। और इसको लेके कई सारे पेरेंट्स ने, बुजुर्ग लोगों ने इसके ऊपर ऐतराज किया। जिन लोगों ने ऐतराज किया उनको, जिन लोगों को ये पसंद आई थी उनने ट्रोल करना शुरू किया। जिन लोगों ने ट्रोल करना शुरू किया उनको दूसरे लोगों ने ट्रोल करना शुरू किया। तो इस बात का मीडिया ने नोटिस किया कि जिस चीज़ के बारे में इतनी बात हो रही जरूर इसमें न्यूज़ होगी। तो मीडिया ने इसके बारे में और लिखना शुरू किया। जब मीडिया ने इसको और लिखना शुरू किया तो इसने और ज़्यादा ट्रेंड करना शुरू किया। और इस तरह से आम आदमी इसमें इन्वॉल्व होता गया, होता गया, होता गया और हम लोग अपना काम छोड़ के इसको अटेंशन देने लगे। इसको कहते हैं attention economy. कई लोगों ने यह भी कहा कि किम कार्दशियन ने ऐसा क्या कंट्रीब्यूट किया है ह्यूमैनिटी को लेके या सोसाइटी को कि उसको इतनी अटेंशन दी जाए। बट मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, Kim Kardashian is a genius. She may not be a genius like Einstein, she may not be a genius like वो रेन मैन के हीरो की तरह से, she may not be genius like a boy जो ज़मीन में अगर आप माचिस की तीलियां फेंक दें तो वो एक सेकंड में देख के बता सकता है कि ये कितनी मिलियन तीलियां हैं, या शकुंतला देवी की तरह जो आप कोई सा भी कैलकुलेशन हो वो एक सेकंड में सॉल्व कर सकें। But yes, she is a genius because in one second she can get attention of millions and millions of people like you and I. आपको जान के हैरानी होगी कि किम कार्डेशियन की कई सारी ऐप्स हैं जिसमें कुछ होता नहीं है, but it gets millions and millions of eyeballs. उसका अपना एक रियलिटी शो है जिसमें कुछ होता नहीं है, but that show gets millions and millions of eyeballs. Eyeballs मतलब अटेंशन। किम कार्दशियन एक रेस्टोरेंट में या पब में जाके सिर्फ खड़ी होती हैं तो लोगों को ढाई हजार से पांच हजार डॉलर का टिकट खरीदना पड़ता है। She does nothing. और तो और अभी जब कान्ये वेस्ट ने कल या दो तीन दिन पहले जब अनाउंस किया कि वो प्रेसिडेंट के लिए खड़े होने वाले हैं, तो आप गेस करिए कि नंबर वन पे क्या ट्रेंड कर रहा था। कान्ये वेस्ट नहीं जो प्रेसिडेंट के लिए खड़े होने जा रहे हैं, बल्कि किम कार्डेशियन। इसको आप बोल सकते हैं Kim Kardashianization of the world, लेकिन असलियत में अगर आप जो जानकार लोग हैं, जो इस इंडस्ट्री में काम करते हैं, उनसे बात करें तो वो कहेंगे this is the attention economy. जी हाँ दोस्तों, आज आपसे अगर मैं पूछूँ कि हम किस एज में हैं तो आप बोलेंगे इंफॉर्मेशन इकोनॉमी की एज में है, कोई बोलेगा नॉलेज इकोनॉमी की एज में है, कोई बोलेगा डेटा इकोनॉमी की एज में है, लेकिन ये सब गलत है। Actually we are living in attention economy और आज हम सिर्फ इसी बारे में बात करेंगे, what is attention economy and how you can be successful in this attention economy. Economics is basically a study of how the society uses uh, its scarce resources, मतलब वो रिसोर्सेज जो कि कम तादाद में हैं, जिनकी स्केर्सिटी है, जिनकी कमी है, उसको कितने एफिशिएंटली सोसाइटी यूज करती है, that study is called economics. अगर आप सिविलाइजेशन का इतिहास देखें तो सबसे ज़्यादा वक्त अगर कोई चीज़ स्केर्सिटी में रही और जिसकी सबसे ज़्यादा वैल्यू रही और इकोनॉमिक्स की जो फंडामेंटल वैल्यू थी वो थी ज़मीन, लैंड। क्योंकि आदमी इतना विकसित नहीं था, खाना बहुत कम था, प्रोडक्टिव लैंड काफ़ी कम था जहाँ पे उपजाऊ ज़मीन जिसको बोलते हैं। आदमी 24 घंटे इसी चिंता में रहता था कि कल का खाना कहाँ से आएगा, और इसीलिए लैंड को लेकर लड़ाई चला करती थी। जो मोनार्क्स होते थे, राजा महाराजा, जो एम्परर्स होते थे, वही होते थे जिनके पास काफ़ी ज़मीन होती थी। इसीलिए आप देखिए गरीब लोगों को ज़मींदारों ने बहुत सालों तक, हज़ारों वर्षों तक रूल किया है। फिर धीरे धीरे हम लोग टेक्नोलॉजी बढ़ी, इंडस्ट्रियल एज की तरफ बढ़े, और इंडस्ट्रियल एज में आप देखिए लैंड की जगह लोगों को समझ में आया कि अगर हमको काफ़ी सारा सामान प्रोड्यूस करना है तो उसके लिए कई सारे हाथ चाहिए, मतलब labour. And that's why labour became the most important resource. और सारी जो इकोनॉमिक्स है उस वक्त की, वो लेबर को कैसे यूज किया जाए ढंग से, उसके ऊपर आधारित हो गई। And then we started producing lots and lots of goods. कई टेक्नोलॉजी आई, गाड़ियां बन गई, प्लेन बन गए, स्टीम इंजन्स बन गए, फिर डीजल इंजन्स बन गए, फिर मशीनें जो हैं वो ऑयल से चलने लगी। And suddenly oil became the most scarce resource, and that's why we moved on to oil based economy. और फिर हमने इतने सारे प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस किए, फ्री मार्केट क्रिएट हो गया, जगह जगह मार्केट भरने लगे सामान के साथ। एंड दूसरी तरफ इंटरनेट आने लगा। लोगों को अब ये जानने की ज़रूरत थी कि मैं अपना पैसा कहाँ इन्वेस्ट करूं, कौन सा घर खरीदूं, मैं कौन सा प्रोडक्ट खरीदूं, which is the best toothpaste, where do I get. तो लोगों को नॉलेज की ज़रूरत थी, इंफॉर्मेशन की ज़रूरत थी। And information and knowledge became the most scarce resource, और we move to knowledge based economy. उसके बाद जब इतनी नॉलेज क्रिएट हो गई, पीपल ऑल्सो रियलाइज्ड कि भाई अब, and suddenly then marketing companies, advertising companies took over, क्योंकि उसको मास मार्केट भी करने की ज़रूरत थी। So people then focused on data. जब डेटा होगा तभी तो आप फोकस करके किसी को मार्केट कर सकते हैं। And we move to data based economy. लेकिन आज data is an abundance, information is an abundance. अगर आप किसी चीज़ की आप सिर्फ इतना जानना चाहते हैं कि आपको कॉटन के कौन से सॉक्स चाहिए, तो ये इंफॉर्मेशन 10 सेकंड में आपको कम से कम 5000, अ, अ, इंफॉर्मेशन पॉइंट्स आपको अमेजॉन पे मिल जाएंगे। अगर आप ये जानना चाहते हैं कौन सा टेलीस्कोप, अ, सैटर्न को देखने के लिए अच्छा है, तो ये इंफॉर्मेशन आपको 10 सेकंड के अंदर गूगल में हज़ारों साइट्स पे मिल जाएगी। आज इन-, आपको इंफॉर्मेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं है। Information is in abundance. What is really scarce is the attention of the people who are going to consume this. क्यों? क्योंकि जो दिमाग है वो लिमिटेड है, जितने लोग हैं उतने ही तो दिमाग है। Second thing is time is limited. 24 घंटे में आदमी इतनी ही अटेंशन दे सकता है, 24 घंटे में 25 घंटे की अटेंशन नहीं दे सकता है। Third thing is the attention giving facility, जो आपके दिमाग का जो पावर है, that is also limited. And therefore today the attention which I can give you is limited. तभी तो आप कहते हैं can I have your attention, लोग कहते हैं sorry I can't give you any attention. आप लोगों से कहते हैं pay some attention, pay some attention. Yes, because attention is scarce, and which is why today we are living in the attention economy, जहां पे हर कोई सारा जो गेम है मार्केट प्लेस का, that is how to get your attention. अब मैं आपको बताऊंगा how the market forces actually get our attention. समझिए आपके पास एक बहुत अच्छा घर है, खाना पीने की कोई कमी नहीं है, बहुत अच्छी आपकी, अ, पत्नी या पति हैं, आपके बच्चे भी बहुत अच्छे हैं, आपके पास एक कुत्ता भी है जो is, is a beautiful dog, आपका बैंक बैलेंस भी बहुत है, आपको दुनिया में किसी चीज़ की कमी नहीं है। लेकिन आप एक दिन सुबह उठते हैं और आपको कोई नोटिस ही नहीं करता है। आप अपनी महंगी सी गाड़ी में बाहर निकलते हैं, कोई आपको अटेंशन ही नहीं देता है। अगर ऐसा एक भी दिन आपकी जिंदगी में हो तो आप पागल हो जाएंगे। थॉमस मैंडल, उन्होंने सबसे पहले कहा था attention is the hard currency of cyber space. आप ये बुक पढ़िएगा, इसका नाम है रूल्स ऑफ द नेट, बड़ी अच्छी बुक है।
Howard Rheingold also laid out two rules. He said rule number 1 is to pay attention. Rule number 2 is that attention is a limited resource, so pay attention to where you pay attention. और इसी का मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूं। आप देखिए स्क्रीन में, कल मैंने ये शो करने के पहले just to do some research Twitter में मैंने एक ट्वीट किया था जिसमें मैंने पूछा which is the most important resource of digital age. आप यकीन नहीं करेंगे, पूरा दिन गुजर गया। नॉर्मली मेरे ट्वीट्स को बहुत ट्रैक्शन मिलता है, पर पूरा दिन गुजर गया और उसमें सिर्फ 19 रीट्वीट्स हुए और 64 लोगों ने जवाब दिया। उसमें भी कई सारे तो ऊटपटांग जवाब थे। तब मैंने कहा मैं क्या करूं। मैंने उसके बाद एक दूसरा ट्वीट किया और इस बार मैंने लोगों से लिखने को नहीं बोला, बल्कि मैंने एक पोल कर दिया और मैंने उनसे यही पूछा, in the digital age what is the most important resource. और मैंने चार ऑप्शंस दिए, number 1 data, second social media applications, third attention and fourth information and knowledge. आप यकीन नहीं करेंगे, 4000 लोगों ने, 4000 प्लस लोगों ने रिस्पॉन्ड किया और सबका कहना था कि the most scarce resource is information and knowledge. वो सब गलत थे, पर कहने का मतलब ये है that people responded more when I asked them to give me less attention. आप क्या जानते हैं कि आदमी का जो दिमाग था, आज से कई वर्षों पहले हमारा जो अटेंशन स्पैन था that was about 12 to 15 seconds, और वो आज गिरते गिरते it has come down to 8 seconds. In fact this is the old data of 2018. Today it's assumed it's come down to 7 to 6 seconds, which is less than दुनिया में सबसे कम अटेंशन स्पैन गोल्डफिश का माना जाता था, and today human beings have a lesser attention span than a goldfish, which means that you will get distracted in about 6 to 7 seconds. मैं आपको कुछ और स्टैटिस्टिक्स बताता हूं, और यही कारण है कि आज वर्ल्ड की जितनी भी इकोनॉमी है, चाहे वो कार मैन्युफैक्चरर्स हों, चाहे पॉलिटिशियंस हों, चाहे रिलीजियस, रिलीजन हो, किसी भी दुनिया का ऐसा फैसेट नहीं है जो आपकी अटेंशन के लिए, आ, पैसे खर्च ना करता हो और आपकी अटेंशन के थ्रू पैसे कमाता ना हो। और आप भी किस तरह से अपनी अटेंशन किसी को दे के या किसी की अटेंशन लेके आप कैसे पैसे कमाते हैं, ये भी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। But before that let me share some statistics with you. आज ये जो attention economy है, this is all more than about 7 to 8 trillion economy, which is 3 to 4 times larger than Indian economy. दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूं कि 2009 में एश्टन कुशर जो एक स्टार हैं, he was the first person to get one more than 1 million followers. In 2015, Caitlyn Jenner got 1 million followers in 4 hours and 3 minutes. In 2020, इसी साल अभी कुछ महीने पहले, इनफैक्ट एक या डेढ़ महीने पहले, इंडियन एक व्लॉगर है, यूट्यूबर है, जिसका नाम है कैरी मिनाटी। कैरी मिनाटी ने, he became the first YouTuber, Indian YouTuber, who got 10 million likes in one day and 1.8 million followers in one day. ये भी अपने टाइप का एक रिकॉर्ड है। हर 60 सेकंड में, in every 1 minute, do you know that 1 million people log into Facebook, 5 million people watch YouTube videos, 1.5 million people swipe on Tinder, 42 million messages. In fact ये सारे जो फिगर्स हैं ये लॉकडाउन के, कोरोना क्राइसिस के पहले के हैं। ऐसा अनुमान है कि ये कम से कम 30 टू 40% ये फिगर्स बढ़ गए हैं। इनफैक्ट कई लोग का मानना है ऑलमोस्ट 1.5 टाइम्स बढ़ गए हैं। 42 million messages were exchanged in 1 minute on WhatsApp. 4 million plus Google queries were made in 1 minute. Half a million scrolls were made on Instagram, and over $1 million were spent online, and half a million, more than half a million emails were sent. In 2019, e-commerce, जिसको कहते हैं e retail e-commerce, more than 3.53 trillion dollars, जो कि इंडियन इकोनॉमी से भी ज़्यादा बड़ा साइज है। In fact now it is estimated that by the end of 2020 more than 7 trillion dollars will be spent in e-commerce, which is 3 times more than Indian economy. On an average एक आदमी कम से कम 5 से 6 घंटे इस attention economy का में पार्टिसिपेट करता है, which is more than the time you spend in a mall और in a shopping complex in 1 week. अब आप सोच रहे होंगे इकोनॉमी कैसी है, अटेंशन ठीक है, अटेंशन तो मैं माँ और बच्चे भी आपस में ट्रांजैक्ट करते हैं। दो लोग, मैंने आपसे पूछा हेलो how are you, आपने कहा I am fine, और यहाँ पे अटेंशन ट्रांजैक्ट हो गई। तो आप सोच रहे हो कि ये कैसी इकोनॉमी है जिसमें पैसे खर्च नहीं होते और vivek agnihotri कह रहे हैं कि इसमें ट्रांजैक्शन चलता है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि in this attention economy how the transaction takes place, what is the currency of this attention economy. आज अगर मुझे एक फिल्म बनानी है तो अभी मैंने कोरोना के वक्त में मैंने बहुत सारे लोगों को पढ़ाया, कहने को तो मैंने फ्री में पढ़ाया, लेकिन वो फ्री में नहीं पढ़ाया। I caught their attention By posting it on social media, in return they came and became my students. और मैंने उनसे अपील की कि आप घर में बैठे हुए हैं तो अपने ही फ़ोन से आप एक फिल्म बनाइए, और कई सारे लोगों ने, सौ से ज़्यादा लोगों ने छोटी-छोटी शॉर्ट फिल्म्स बनाई। And that's how a product got created, just by paying attention to each other. और वो जो फिल्म जो है, जिनमें से एक फिल्म हमने अभी रिलीज भी की है, वो फिल्म जब हम सोशल मीडिया में डालेंगे, that will catch attention of more people. And when it catches attention of more people on YouTube, then slowly advertisers come in. When advertisers come in, then they start, uh, uh, paying it to the apps which are running it. And that's how this, this economy triggers the other economy. In fact, आज जो फाइनेंशियल इकोनॉमी है, जहां पैसे का ट्रांजैक्शन होता है, वो इकोनॉमी पूरी तरह से डिपेंड करती है, uh, attention economy में। आप ये देखिए कि पहले, मैं एडवर्टाइजिंग से हूँ, पहले जितने भी एडवर्टाइजमेंट्स बनते थे वो इसलिए बनते थे कि आपको इन्फॉर्मेशन दी जाए कि ये प्रोडक्ट कैसा है, ये कहाँ मिलता है, क्या होता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। आज आपने देखा होगा कि जितने भी एड्स यूट्यूब में चलते हैं या Facebook में चलते हैं, उनका इन्फॉर्मेशन और नॉलेज से कुछ लेना देना नहीं है, वो सिर्फ आपकी अटेंशन चाहते हैं। इसलिए सिर्फ पाँच सेकंड वो एड चलता है और कहते हैं now you can skip the ad. What is happening there? वो आपसे कुछ खरीदने को भी नहीं बोल रहे हैं, they just want your attention. जिसके पास ज़्यादा अटेंशन होगी, मतलब जिसको ज़्यादा लाइक्स मिलेंगे, जिसको ज़्यादा कमेंट्स मिलेंगे, जिसका एंगेजमेंट ज़्यादा होगा, जिसके रीट्वीट ज़्यादा होंगे, जिसके व्यूज़ ज़्यादा होंगे, that person will become a much, will become a richer person in this attention economy. ये अच्छा, आप दूसरा आपको इसका सेक्शन बताता हूँ, ये वर्क कैसे करती है। आपने देखा होगा फुटबॉल क्लब्स हैं, उनके फैंस हैं। आपने देखा होगा कि जो, अ, फिल्म एक्टर्स होते हैं उनके फैंस होते हैं, जो पॉलिटिशियंस होते हैं उनके फैंस होते हैं, सेलेब्स होते हैं उनके फैंस होते हैं। एग्जैक्टली ये यहाँ पे ऐसे ही वर्क करता है। और ये जो स्टार्स होते हैं इनका एक एंटूराज होता है, इनके साथ कई सारे लोग चलते हैं, कुछ इनके पीआर के लोग होंगे, कुछ इनके फैंस होंगे, फॉलोअर्स होंगे, और वो घुसते हैं तो दस पंद्रह लोग उनके साथ चलते हैं। ये जो attention economy है, this is a star based economy. Actually ये है ही स्टार इकोनॉमी। जो जितना बड़ा स्टार होगा उतना ज़्यादा उसके साथ ट्रांजैक्शन होगा। तो जो बड़े स्टार्स हैं ऑब्वियसली उनको काफ़ी लाइक्स मिलेंगे, व्यूज मिलेंगे। Then you have micro stars. These stars will have lots of micro stars, मतलब एक होलसेल स्टोर है और उसके कई सारे छोटे-छोटे रिटेल स्टोर्स हैं। इसलिए आपने देखा कई फैन क्लब्स चलते हैं, डिस्कशन क्लब्स चलते हैं, चैट रूम्स चलते हैं, कम्युनिटी बोर्ड्स चलते हैं। जगह जगह आप एक आइडिया के छोटे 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 कई फॉर्म्स में चलते हैं। एक आइडिया होगा, एक ब्रांड होगा, वो Facebook पे भी होगा, यूट्यूब पे भी होगा, Twitter पे भी होगा, वो अलग अलग तरह से अपने ब्रांड को अटेंशन ग्रैब कर रहा होगा। आज हालत यह है, मैं आपको अपनी फिल्म इंडस्ट्री के बारे में बताता हूँ। पहले आप कोई प्रोडक्ट कैसे खरीदते थे कि इसकी वैल्यू क्या है, आप एक एक्टर को कैसे लेते थे, इसकी बॉक्स ऑफिस वैल्यू क्या है। तो वैल्यूएशन हर चीज़ का होता था। आज वो जो वैल्यूएशन है वो होता है कि इस आदमी का अटेंशन ग्रैबिंग पावर कितना है। फॉर एग्जाम्पल, हॉलीवुड में ऐसा शुरू हुआ कुछ साल पहले और आज बॉलीवुड में भी होता है और लगभग हर एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में होता है। हम लोग जब कास्टिंग करते हैं तो कास्टिंग इस बेस पे होती है कि ये जो आ, जो कैरेक्टर एक्टर है इसको ले रहे हैं तो इसके एंगेजमेंट सोशल मीडिया में कितना है, इसको अटेंशन कितनी मिलती है, जब ये कोई बात बोलता है तो क्या मीडिया वाले इसको छापने के लिए तैयार होते हैं। Okay, so this person has gets me three lakh से three hundred thousand likes, which mean so much attention this person gets me. और जब वो थ्री थ्री लाख अटेंशन मिलती है तो उसके कारण मीडिया वाले भी उसके बारे में लिखते हैं। So my film gets free promotion. और इस तरह के अगर मैं दस लोगों को लेता हूं, समझिए मेरा कैमरामैन भी उसी वैल्यू का है, ऐसा कोई आदमी जो सोशल मीडिया में एग्जिस्ट ही नहीं करता है, जिसका कोई अटेंशन पावर ही नहीं है, आप देखिए ऐसे लोगों को जनरली स्पीकिंग एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में तो काम नहीं मिलता है आज की तारीख में। सो, आपने देखा किस तरह से जो फिल्म का एक मार्केटिंग लोड है वो सिर्फ attention economy has taken care of that. अब मैं आपको ये बताऊंगा कि ये जो attention economy की जो साइंस है, जैसे एक मार्केट है, मार्केट में एक सप्लाई चेन है, मार्केट में एक आउटलेट है, होलसेलर है, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर है, रिटेल है, सब डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, मर्चेंडाइज है, विंडो मर्चेंडाइजिंग है, ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिससे एक मार्केट प्लेस चलता है। ई कॉमर्स में भी आप देखिए there are lots of points, the purchase point है, एक डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट है। इस पर यह इकोनॉमी कैसे चलती है, इसकी जो साइंस है उसके बारे में मैं आपको बताता हूं। सन 1930 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक साइकोलॉजिस्ट ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रिसर्च किया। इनका नाम था बी एफ स्किनर और इस एक्सपेरिमेंट का नाम था रिवॉर्ड रीइंफोर्समेंट एक्सपेरिमेंट, या जिसको ऑपरेंट कंडीशनिंग रिसर्च भी बोला जाता है, जिसको बाद में स्किनर्स बॉक्स के नाम से जाना गया। इसमें इन्होंने, आप चूहे को पकड़ने की जो चूहेदानी होती है, तो एक बॉक्स उनने बनाया और वो चूहे को अंदर छोड़ देते थे उसके अंदर, और वो वेट, एक लिवर लगाया उसमें और वेट करते थे कि जब वो उस लिवर को दबाए तो ऊपर से कुछ खाने को गिरे।
चूहा शुरू में तो कुछ करता नहीं था, पर धीरे धीरे गलती से कई बार उसका पाँव उस लिवर में लग गया और खाना गिरा, और इस तरह से वो जो चूहा था रैट, उसने इस बिहेवियर को समझ लिया कि जब भी लिवर को दबाता हूं तो खाना मिलता है, और वो उसको बार बार दबाता था और वो खाना जब गिरता था उसको खाने लगा। लेकिन कुछ दिन के बाद, चूंकि वो जो खाना था वो सेम था हर बार, कुछ दिन के बाद उस चूहे ने उस लिवर को बार बार दबाना बंद कर दिया और वो उसको तभी दबाता था जब उसको भूख लगती थी। और तब मिस्टर स्किनर ने एक नया एक्सपेरिमेंट उसी चूहे के साथ किया। उन्होंने अब जब वो खाने के लिए लिवर, जब उसे भूख लगती थी और लिवर को दबाता था, तो जो खाना था पहले वो एक ही चीज जो मिलती थी उसे खाने को, उसको अब उन्होंने चेंज कर दिया। अब कभी लिवर दबाए तो बिस्किट आ जाए, कभी लिवर दबाए तो रोटी आ जाए, कभी लिवर दबाए तो कोई फ्रूट का टुकड़ा आ जाए, कभी वो ज़्यादा मात्रा में हो, कभी कम मात्रा में हो। और कई बार उन्होंने ऐसा भी किया कि उसमें कुछ था ही नहीं, वो लिवर दबाता था कुछ गिरता ही नहीं था। और तब उन्होंने उस रैट का बिहेवियर ये नोटिस किया कि वो रैट अब धीरे धीरे उस लिवर को दबाने लगा और धीरे धीरे उस लिवर से ऑब्सेस्ड हो गया और 24 घंटे वो उस लिवर को दबाता था। थोड़े दिन बाद यह हालत हो गई कि वो जहां भी उसको रखते थे वहां से बार बार छूट के भागने की कोशिश करता था और उस बॉक्स के अंदर जाने लगता था। अब इस साइकोलॉजिस्ट को वो जो चूहा था रैट, उसको बॉक्स के अंदर नहीं डालना पड़ता था, ये चूहा खुद भाग के उसके अंदर जाता था और बार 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 वो लिवर दबाता रहता था, चाहे कुछ ऊपर से गिरे चाहे ना गिरे। And slowly that rat got addicted to pressing that lever. Why? Because of randomness. और ये जो रैंडमनेस का जो बिहेवियर है, इससे एडिक्शन पैदा होता है। ये साइंस में हजारों जगह, मैंने भी एक एपिसोड किया था और मैं करने भी वाला हूं। इसीलिए आप देखिए जो सिलिकॉन वैली में जितने वीडियो गेम्स बनते हैं, जो ऐप्स बनती हैं, वो इसी रैंडमनेस के प्रिंसिपल पे बेस्ड हैं। कसीनो भी जो है, क्यों why people get addicted to casino, ये भी उसी के ऊपर है, क्योंकि ये आपके माइंड में डोपामिन प्रोड्यूस करता है और ये डोपामिन से you become addicted. इसीलिए हम लोग बन जाते हैं डिजिटल एडिक्ट्स। ये जो डिजिटल एडिक्शन है, ये रैट का बिहेवियर जो 1930 में उनने पता किया था, इसको यूज किया मॉडर्न सेंचुरी के सिलिकॉन वैली के इंजीनियर्स ने, IT professionals ने, और इस तरह से शुरू हुई attention economy.
आपके फ़ोन पे आप उठे, आपको एक नोटिफिकेशन आया, आपने उस नोटिफिकेशन को खोला, वो आपको Facebook पे ले गया, आपने उसको पढ़ा और आप जैसे ही उसको स्क्रॉल कर रहे थे तभी आपको एक ऐड दिखा उसके अंदर जो कि आपको मॉरिशस में कैसे छुट्टी मनानी चाहिए उसके बारे में था। आप उस पे गए और वहीं आपको हायट रीजेंसी का एक ऐड दिखा। आप हायट रीजेंसी पे गए और वहाँ से आपको एक, एक ऐसी न्यूज़ पता चली कि मॉरिशस में कैसे एक सौ साल की औरत जो थी उसने पूरा का पूरा जो समुंदर है उसमें एक घंटे तक स्विमिंग की। और ये देखते ही देखते आपको एक चौथी खबर मिली जिसमें आपको पता चला कि एक आदमी था, उसने कुत्ते का कान काट के एक दूसरे कुत्ते को खिला दिया। आप you felt very disgusted और आप डिस्गस्टेड फील ही कर रहे थे कि तभी आपने देखा कि किस तरह से इथोपिया में लोग भूख से मर रहे हैं और आपने उस पर तरस खा के एक डोनेशन दिया और वो डोनेशन देने के लिए दे, दे, आप जब दे रहे थे तभी कुछ और एड्स पॉपअप हुए और एक किताब जिसकी आपको आवश्यकता नहीं थी आपने वो अमेज़ॉन से खरीद ली। और जब आप उसे खरीद रहे थे कि तभी हैंग ऑन, ये पिक्चर देख के आपने कभी सोचा था कि मैं जब आपसे ये सब बातें कर रहा हूँ तो you will think about cobra? कभी आपने सोचा भी नहीं होगा कि शो में you will think about a snake, a cobra, but you did. यही जो पूरी प्रोसेस है, कहां से शुरू हुआ, कहां खत्म हुआ, पर इस बीच में आपका इतना सारा टाइम निकल गया। You ended up thinking about a cobra because that picture just popped up on my screen. इसी को बोलते हैं vortex. This science of vortex is what runs the attention economy. ये वॉर्टेक्स क्या है? Vortex simply, as it's described by an expert, Mr. B.J. Fogg, this is nothing but to keep you distracted. He also described it as captology. Captology, according to Fogg, is that when the applications could be designed with the principles of human psychology in mind in order to get people to do things they might not do otherwise. The initial idea of captology evolved into the field known as behavior design, which is the basis behind many of the tactics employed today to make use and keep using your mind to sell and buy attention. And he also submitted a paper in which he said exactly when and where such persuasion is beneficial and ethical should be the topic of further research and debate.
तो ये जो पूरी वॉर्टेक्स की साइंस है, आपको एक एक्टिविटी से दूसरी एक्टिविटी में लीड करना, जो कि टोटली अनरिलेटेड एक्टिविटीज़ है। मतलब आप Twitter में गए और आपने वहाँ पे सुबह सुबह गुड मॉर्निंग लिखने की कोशिश की और उसके तुरंत बाद आपको किसी और का ट्वीट पढ़ के you started discussing politics, उस पॉलिटिक्स से आप चले गए एक ट्रेंड में, उस ट्रेंड में लिखा है बॉयकॉट this, boycott से आप चले गए Instagram में, Instagram से आप पहुंच गए अमेजॉन में। इस तरह का जो पूरा बिहेवियर है moving from one zone to another zone is what this attention economy is today working on. पर ऐसा हम क्यों करते हैं? मैंने एक छोटी समराइज किया है, taking all the top researches of the world, the most credible researches right from MIT to Oxford to Cambridge to Harvard to Yale to Stanford, और उन सबको जोड़ने के बाद, और तो और मैंने कई सारी एडवर्टाइजिंग एजेंसीज और मार्केटिंग कंपनीज के रिसर्च को भी काफ़ी स्टडी किया है। मैं आपको पाँच छः मोटे मोटे पॉइंट्स बताता हूँ जो आप जानते होंगे। ये हम पाँच छः रीज़न से हम लोग जो हैं इसके कस्टमर बनते हैं। One is fear of missing out. ये जो फियर ऑफ मिसिंग आउट है, ये एक बहुत बड़ा फियर इंसान के दिमाग में होता है। और आपने देखा होगा कई सारे न्यूज़ लेटर्स जो आपने आज से पाँच दस साल पहले सब्सक्राइब किए थे, लेकिन हर बार आप सोचते हैं इनको मैं अनसब्सक्राइब कर दूं, पर आप रुक जाते होंगे। क्यों? क्योंकि आपके अंदर ये फियर होता है कहीं इसमें एक दिन ऐसी नॉलेज ना आ जाए जो बाकी लोगों तक पहुंच जाए और मेरे को ना पता चले। This is called fear of missing out. इसी कारण आप कई सारी ऐप्स जिनको कायदे से आपको डिलीट कर देना चाहिए पर आप करते नहीं हैं। यही कारण है कि आप बार बार ट्रेंडिंग कॉलम में जाते हैं जबकि आपको ट्रेंड जानने की रत्ती भर की ज़रूरत भी नहीं है। दूसरा है infinite content and auto play. इसका मतलब यह है, आपने देखा होगा आजकल यूट्यूब में जब आप एक यूट्यूब कोई भी वीडियो प्ले करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपको वो आपसे बिना पूछे हुए दूसरे वीडियो पे ले जाता है, शायद वो कनेक्टेड भी ना होते हों आपस में। ऐसी Facebook ने एक नई चीज़ शुरू की है जिसमें आप एक वीडियो अगर आपने समझिए आपकी फैमिली का किसी के बच्चे के बर्थडे का है और उसको लगाएं तो वो वीडियो ऑटोमेटिकली दूसरा वीडियो चालू हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा। करते करते आप कपिल शर-, कपिल शर्मा शो से होते होते, ट्रम्प की स्पीच से होते होते, डॉग से होते होते, गार्डनिंग से होते होते पता नहीं दुनिया में कहाँ कहाँ घूम आएंगे। This is all basically to get your attention, क्योंकि ये बिलीव करते हैं if they keep bombarding you with information, with, uh, all these kind of things, they might get your attention somewhere or the other. Third is scarcity principle. Scarcity principle जो है ये वर्क करता है। आपने देखी होंगी ईमेल जो आपके पास आती होंगी, uh, early bird, last offer, do it before the deadline closes. Everything shows you urgency. It shows you जैसे ये चीज़ खत्म होने वाली है, limited stock. Same thing is here also, and which is why आपने वो तरह तरह की हेडलाइंस भी देखी होंगी, get be the first person to know this, and this is also is being employed in this attention economy as a very important tool. Then दूसरा है फुट इन द डोर। इसका मतलब यह है, इसको डिफाइन करते हैं emails and notifications using wording like just one click to suggest that the amount of effort and time spent will be low, which means your foot is already inside the door. अब घुसने में आपको टाइम नहीं लगेगा। आज जितने की जितनी दुनिया की एप्लीकेशंस हैं, जितना आईटी इंडस्ट्री है, वो इसी पे काम कर रही है, how to minimize the number of clicks. They want, they don't want to spend even a fraction of second in getting your attention. They just want you inside the attention economy. Then another thing is called hide the milk tactic. जैसे आप आ, एक ग्रोसरी स्टोर में जाते हैं तो आप देखेंगे कि जो एडिक्टिव चीज़ें हैं वो हमेशा सबसे सामने होंगी। आपको दूध की ज़रूरत है वो हमेशा सबसे पीछे होगा। जो आप एक दूध का पैकेट खरीदने गए हैं पर उसके लिए आपको you have to go through the entire store. इसी तरह से आप जब एक Facebook में जाते हैं या आप किसी एक ऐप में जाते हैं, चाहे वो म्यूज़िक की ऐप हो कुछ हो, आप देखिए उसमें जो चीज़ आपको एक्चुअली जो रियल कंटेंट है वहाँ तक पहुँचने के पहले you may have to go through various doors, you may have to scroll through lots of unnecessary things which you don't even require but which can make you addict instantly of grabbing your attention. So ये जो पूरा का पूरा जो गेम जो है ये बेसिकली वर्क करता है डिजिटल एडिक्शन में। आज शायद ही दुनिया में आपको कोई मिले, ऑलमोस्ट फोर बिलियन लोग जो हैं वो इस इकोनॉमी के पार्ट हैं और उनमें से शायद ही कोई मिले जो डिजिटली एडिक्टेड नहीं होगा। इसी के लिए आप देखिए लोग डिटॉक्स करते हैं, डिजिटल डिटॉक्स करते हैं। कई लोग अपना फ़ोन जो है मीटिंग्स में उल्टा रख देते हैं। कई लोग जो हैं they they call it digital Sunday. कई लोग फैमिली में ऐसे रूल्स बनाते हैं कि डिनर टेबल पे फैमिली जब बैठेगी इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसका रीज़न ये है कि लाइफ में जो सक्सेस है वो मिलती है फोकस से। जब आप किसी चीज़, और वो तभी होगा जब आप किसी एक चीज़ पे फोकस करेंगे। इस दुनिया में मल्टीटास्किंग को बहुत ग्लोरीफाई किया गया है, पर आप ऑनेस्टली देखिए there is no concept like multitasking. आप अगर कोई काम कर रहे हैं और अगर आपके फ़ोन में एक नोटिफिकेशन आता है, चाहे वो ईमेल का हो, चाहे व्हाट्सएप का हो, चाहे Facebook का हो, आप जैसे ही उसको देखते हैं you are losing attention from somewhere. So one person's attention is the denial of somebody else's attention. और इसी प्रिंसिपल पे ये सारी इकोनॉमी चलती है। लास्ट में मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से इस इकोनॉमी को यूज करके आप सक्सेसफुल हो सकते हैं और आपकी ज़िंदगी में इस attention economy के क्या-क्या खतरे हो सकते हैं।
सो, दोस्तों, attention economy is real. आप कितनी भी कोशिश कर लें, you just can not escape it. इसके कई नुकसान भी हैं। इसका सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, यूं तो आप भी जानते होंगे इसके क्या नुकसान है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है extremism. Extremism of every kind. Number one, आपको इस इकोनॉमी में रह के ऐसा लग सकता है कि सारी दुनिया कितना एंजॉय कर रही है, लोग कितने खुश हैं, आ, सारी दुनिया हॉलीडे कर रही है। इवन कोरोना जैसी क्राइसिस में कई लोगों को ये लग रहा होगा, अरे वो नेटफ्लिक्स के इतने ज़्यादा शो देख रहे हैं, अरे वो लोग घर में बैठ के इतने गाने गा रहे हैं। और तो और ये टेररिज्म के लिए भी यूज हो रहा है। दूसरा, violence, trolling, because you need attention, और उस अटेंशन के लिए लोग नेगेटिविटी को भी काफी यूज करते हैं, क्योंकि इस इकोनॉमी में कोई मोरालिटी नहीं है, इसके कोई लॉज नहीं है, इसका कोई कोर्ट नहीं है, कोई कानून नहीं है। In attention economy everything is fair, चाहे वो किम कार्डेशियन का कवर हो, चाहे वो ट्रोलिंग हो, चाहे डेथ थ्रेट्स हो, या फिर न्यूजीलैंड में आपने देखा था किस तरह से एक आदमी ने Facebook पे लोगों को मारते हुए उसको लाइव कर दिया था। Everything has become a spectacle, everything has become noise. अगर आज मैं नॉइज क्रिएट करके आपकी अटेंशन लेता हूं, आप और ज्यादा नॉइज क्रिएट कर सकते हैं। अगर मैं अपने प्राइसेस को कम करके अटेंशन ले सकता हूं, आप और ज्यादा प्राइस कम कर सकते हैं। अगर अगर हम सेक्सुअलिटी को यूज करके अटेंशन ले सकते हैं, सामने वाला और ज्यादा उसको यूज कर सकता है। अगर मैं एंगर यूज करता हूं, कोई और ज्यादा कर सकता है। यही कारण है कि आप देखिए, everything has become a performance. आज सारे जो पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिसी से किसी को मतलब नहीं है, everything has become a spectacle, a fanfare. उनके परफॉर्मेंसेस की ज़्यादा बात होती है। आज जो एक्टर्स हैं उनके टैलेंट की बात नहीं होती है, उनके उनका जो सोशल मीडिया परफॉर्मेंस है उसके बारे में बात होती है। आज आदमी का कैरेक्टर क्या है, आदमी के आइडियाज़ क्या हैं, उसके बारे में बात नहीं होती, उसके फॉलोअर्स क्या हैं, उसकी लाइकिंग क्या है, उसके व्यूअरशिप क्या है, इसके बारे में बात होती है। आप कैरी मिनाती की तरह से चाहें तो लोगों को रोस्ट करके, गाली दे के एक दिन में एक रिकॉर्ड क्रिएट कर सकते हैं। आप चाहें तो टिकटॉक पे परवर्ट बातें करके millions and millions of followers create कर सकते हैं। और इन सब की वैल्यू है, ये सब कहीं ना कहीं ब्रांड एम्बेसडर्स बनते हैं, इनसे एक इकोनॉमी चलती रहती है। ये तो इसका नेगेटिव एस्पेक्ट, पर आप इसको यूज करके कैसे सक्सेसफुल हो सकते हैं, मैं औरों का तो नहीं जानता, मैं अपना एक छोटा सा आइडिया बताता हूं, अपनी लाइफ की हिस्ट्री। जब मेरी film Buddha in a traffic jam को पूरे के पूरे बॉलीवुड और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ने बैन कर दिया, सारी यूनिवर्सिटीज़ ने उसका बॉयकॉट कर दिया। Then I I used it very productively and creatively to market my film. जो फिल्म एक कल्ट फिल्म बन गई, जिसके कारण मेरे को दूसरे फिल्म की फाइनेंसिंग मिली। मैंने ताशकंद फाइल, जो कि शास्त्री जी की मिस्टीरियस डेथ थी, डेथ पे बनी थी, हमारे पास मार्केटिंग का एक भी पैसा नहीं था, but I use the power of this economy. I got attention of people who were interested in knowing the mystery of Shastri ji. और आप जानते हो उस फिल्म की हिस्ट्री, ना तो उसे थिएटर में किसी ने रिलीज़ किया, ना उसको क्रिटिक्स ने कोई उसके बारे में बात की, उसको कोई मीडिया स्पेस नहीं मिली। तो मैंने शास्त्री जी की मिस्ट्री के बारे में बात करके लोगों से अपील की कि वो सिनेमा हॉल में जाके इस फिल्म को लगवाने की बात करें, और लोगों ने पीवीआर और सिनेमैक्स जैसे चेन्स के पास जा जाके छोटे शहरों में इस फिल्म को फिर से लगवाया। It created history of sorts by running for more than hundred days. मेरी जब बुक आई अर्बन नक्सल्स, उसको जितने भी बड़े बड़े पब्लिशर्स ने सबने उसको कैंसिल कर दिया था, किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया। तब उसको हमने खुद मार्केट किया और मैं अकेला जगह जगह जाके लोगों से बात करते हुए बुक को मैंने ऑक्शन किया और बुक को बेचना शुरू किया। It created history by becoming the fastest selling best seller ever. अब मैं एक नई फिल्म बना रहा हूं, Kashmir files. The Kashmir files का मेरे को कुछ नहीं पता था, इसके जो विक्टिम्स हैं कश्मीर जेनोसाइड के, ये कहाँ रहते हैं। मैंने अपील की आ, सोशल मीडिया में और लोगों से मैंने बोला कि मुझे इनसे कनेक्ट करवाइए। You won't believe it, मैं सारी दुनिया के कॉन्टिनेंट्स में जहाँ जहाँ जो जो भी है सबसे कांटेक्ट करके उन सबके इंटरव्यूज़ करके वापस भी आ चुका हूँ। और हम लोग फिल्म शुरू करने जा रहे थे शूटिंग करने, जो रुक गई लॉकडाउन के कारण, और अब मैं उसको करने जा रहा हूँ। और सिर्फ यही नहीं, अभी बीच में मैंने the future of life festival चलाया, एक सक्सेस प्लस प्रोग्राम चलाया, और बहुत जल्दी हम लोग स्कूल ऑफ क्रिएटिविटी शुरू कर रहे हैं। और ये सारा का सारा without resources, without money, just by getting the attention of people, with our ideas, with our creativity, by contributing into people's lives, we have been able to achieve it. आज इसने आपको भी वो अपॉर्चुनिटी दी है जो अपॉर्चुनिटी आज शाहरुख खान के पास है या श्री नरेंद्र मोदी के पास है या वो किसी बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट के पास है। अगर आपके अंदर आइडियाज़ हैं तो आप बिना डरे हुए you also go and seek attention. उसका आप चाहें तो एक कई सारे टीयर लेवल पे भी चलता है। You seek my attention, if you get my attention I will write about it and I will get you the people who give me attention, मैं वो उनकी अटेंशन आपको दूंगा। उससे आप अपने प्रोडक्ट को, अपने आइडियाज़ को आगे ले जा सकते हैं और इस तरह से आप खुद एक छोटा अपना मर्चेंडाइज, अपने आइडियाज़ का मर्चेंडाइज शुरू कर सकते हैं। And this is my ambition, this is my desire to motivate, inspire young Indian people to become creative entrepreneurs, and this is really possible in this attention economy like never before. So use it for your advantage. अगली बार मैं आपसे फिर मिलूंगा एक इसी तरह की कोई एक नई बात लेके और आपको बताऊंगा how you can be successful in the modern world. So नमस्ते, जय हिंद, good morning, good afternoon, good evening and good night. आज एक अच्छी नॉलेज काफ़ी रिसर्च करने के बाद देने वाले लोग हैं नहीं, इसीलिए I am Buddha foundation बहुत ही सिंसियरली रिसर्च करके आप तक वो नॉलेज डिसेमिनेट करने का काम कर रही है जो आज लोग करते नहीं हैं। लेकिन हम लोग ये यत्न काफ़ी सालों से करते आ रहे हैं, लेकिन अब इस लॉकडाउन में जब सारी फिल्म इंडस्ट्री भी बंद हो गई है, we are facing little difficulty. अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के अच्छे वीडियोस, अच्छी नॉलेज आगे हम और अच्छे बना के आप तक ला सकें, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा जो भी हो सके आपके बस में, Please Donate to us. जो भी लिंक आप देख रहे हैं, you can go to this link and donate whatever you want. और अगर आप पैसे नहीं दे सकते हैं तो आप हमारे एसोसिएट रिसर्चर बन सकते हैं। आप हमको रिसर्च करके हमारी मदद कर सकते हैं। For that again you can contact I am Buddha site. और इसके लिए मैं एडवांस में आपसे कहता हूँ थैंक यू वेरी मच। और प्लीज़ अगर आपको ये अच्छा लग रहा है, सर्कुलेट इट, इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों से कहिए हमें फॉलो करें। जिस तरह से हम कम्युनिटी सर्विस आपके लिए कर रहे हैं, आप भी हमारे वॉलंटियर बन सकते हैं and you can become an I am Buddha volunteer. So see you.